नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
राकेश टिकैत की चेतावनी, दिल्ली की तरह लखनऊ को भी घेरेंगे। भारतीय किसान यूनियन के नेता राकेश टिकैत ने ऐलान किया है कि किसान दिल्ली की तरह लखनऊ का भी घेराव करेंगे। उन्होंने कहा कि कृषि बिल को वापस करवाने के लिए वे लखनऊ को भी चारों ओर से घेरेंगे और अपने आंदोलन को दिल्ली से लेकर आगे बढ़ाकर लखनऊ तक लाएंगे। राकेश टिकैत ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि सरकार को तीनों कृषि बिल वापस लेना ही होगा और जब तक यह तीनों कानून वापस नहीं लिए जाएंगे किसानों का आंदोलन जारी रहेगा। उन्होंने एक तरफ से सरकार को चेतावनी देते हुए कहा कि अगर कृषि कानून वापस नहीं हुए तो लखनऊ को भी दिल्ली बना दिया जाएगा और उत्तर प्रदेश की राजधानी का चारों ओर से घेराव किया जाएगा। टीकाकरण में देश के टॉप शहरों में रांची शामिल। कोरोना टीकाकरण अभियान को लेकर जिला स्तरीय कोविड 19 टास्क फोर्स की वर्चुअल मीटिंग रांची डीसी छवि रंजन की अध्यक्षता में आयोजित हुई। बैठक में कोविड टीकाकरण और कोरोना संक्रमण की रोकथाम के लिए गठित विभिन्न कोषांगों के कार्यों की समीक्षा की गई। इस दौरान बताया गया कि टीकाकरण के मामले में देश के टॉप शहरों में रांची भी शुमार हो गया है। वहीं टीकाकरण केंद्रों पर व्हील चेयर की सुविधा जल्द उपलब्ध होगी ताकि बुजुर्ग और निःशक्तों को आसानी हो सके। लीडर स्कूलों के प्रधानाध्यापकों की ट्रेनिंग 30 से। राज्य के चयनित 80 लीडर स्कूल के प्रधानाध्यापकों की ऑनलाइन ट्रेनिंग 30 जुलाई से शुरू होगी। यह प्रशिक्षण Delhi national council of school leadership की ओर से दिया जाएगा। इसमें स्कूलों के संचालन के लिए लीडरशिप कैसे डेवलप किया जाए इसके बारे में बताया जाएगा। किसी स्कूल या स्थानों में लीडर कैसा होना चाहिए और उनके काम कैसे होने चाहिए इसके बारे में भी बताया जाएगा। मनरेगा में रिक्त पदों को अविलंब भरने का निर्देश। मनरेगा आयुक्त राजेश्वरी बी ने सभी उप विकास आयुक्तों को मनरेगा में रिक्त पड़े पदों को अविलंब भरने का निर्देश दिया है। उन्होंने कहा कि नियमावली के अनुसार मनरेगा गाइडलाइन का पालन करते हुए विज्ञापन प्रकाशित कर नियुक्ति संबंधी प्रक्रिया पूरी की जाए। उन्होंने कहा कि पद रिक्त होने से कार्य की गति पर असर पड़ रहा है। मनरेगा आयुक्त ने सोमवार को राज्य के सभी उप विकास आयुक्त व पोस्ट ऑफिस के अधिकारियों के साथ वर्चुअल बैठक में यह निर्देश दिया है। झारखंड के हक की लड़ाई लड़ेंगे सुदेश महतो। सुदेश कुमार महतो ने कहा है कि सरकार अपने दायित्वों से मुंह मोड़ रही है, अपनी नाकामियों को छिपाने के लिए केंद्र और कोविड का सहारा ले रही है, लेकिन आजसू पार्टी चुप रहने वाली नहीं है। यह संघर्ष से उपजी पार्टी है। आरक्षण, बेरोजगारी भत्ता, रोजगार, शिक्षा, नियमितीकरण, नियोजन नीति सहित वह तमाम विषय जिनका जिक्र वर्तमान सरकार के मैनिफेस्टो में था, आज चर्चा में भी नहीं है। उन्होंने राज्य के भविष्य को अंधकार में डाल दिया है, लेकिन आजसू पार्टी के नेता और कार्यकर्ता अब सड़क पर उतरकर झारखंड और झारखंडियों के हक और अधिकार की लड़ाई लड़ेंगे।
छात्रवृत्ति के लिए छात्रों की अनिश्चितकालीन भूख हड़ताल। सत्र 2020-21 के लिए दोबारा छात्रवृत्ति पोर्टल नहीं खोले जाने से नाराज बीएड कॉलेज के छात्र सरकार के विरोध में सोमवार को अनिश्चितकालीन भूख हड़ताल पर बैठे। छात्रवृत्ति अधिकार मंच की ओर से आयोजित इस अनशन में राज्य भर के बीएड कॉलेजों के छात्र प्रतिनिधियों ने हिस्सा लिया। छात्रों का गुस्सा हेमंत सरकार पर फूटा। बता दें, धरना स्थल वार्ता के लिए सरकार की ओर से किसी भी प्रतिनिधि के नहीं आने से छात्र खासे नाराज थे। बिना नक्शा वाले भवनों को तोड़े नहीं, उन्हें रेगुलाइज कराएँ। राजधानी में चल रहे अतिक्रमण हटाओ अभियान पर रोक लगाने के लिए सोमवार को डिप्टी मेयर संजीव विजयवर्गीय ने मुख्य सचिव सुखदेव सिंह से मुलाकात की। इस दौरान डिप्टी मेयर ने मांग की कि पूरे शहर में नदी नालों के किनारे में बसे घरों को तोड़ा जा रहा है, इससे पूरे शहर के लोगों में भय का माहौल बना हुआ है। इसलिए सरकार से हमारी मांग है कि सरकार बिना नक्शा के बने इन भवनों को तोड़ने की बजाय इन्हें रेगुलाइज करे ताकि लोगों के मन में जो भय है वह दूर हो। टीकाकरण केंद्रों पर मिलेगा व्हील चेयर। रांची के टीकाकरण केंद्रों पर बुजुर्गों और दिव्यांगों को व्हील चेयर उपलब्ध कराया जाएगा। अभी केंद्रों में व्हील चेयर नहीं होने से बुजुर्गों और दिव्यांगों को परेशानी हो रही है। इसके अलावा निर्धारित समय पर टीकाकरण शुरू किया जाएगा। बता दें, जिला स्तरीय कोविड टास्क फोर्स की बैठक में सोमवार को यह निर्णय लिया गया है। ऑनलाइन हुई बैठक की अध्यक्षता उपायुक्त छवि रंजन ने की। अभिभावक संघ ने चलाया हस्ताक्षर अभियान। झारखंड अभिभावक संघ की ओर से निजी स्कूलों में फीस वृद्धि के खिलाफ चलाए जा रहे आंदोलन का तीसरा चरण सोमवार से शुरू हुआ। बता दें, लालपुर चौक पर हस्ताक्षर अभियान चलाकर संघ ने फीस वृद्धि का विरोध किया। झारखंड अभिभावक संघ के अध्यक्ष अजय राय ने कहा कि इस महामारी में जो स्कूल आपदा में अवसर तलाशे हुए हैं, उनके खिलाफ सरकार कोई निर्णय नहीं ले पा रही है। संघ और अभिभावकों ने कई बार सरकार से फीस कम करने और महामारी काल में राहत देने की मांग की, लेकिन सुनवाई नहीं हुई। झारखंड में सैंतीस नए केस मिले हैं, जो रांची से दो, बोकारो से नौ, धनबाद से एक, रामगढ़ से तीन, कोडरमा से छः, देवघर से दो, गुमला से दो, लातेहार तीन, सिमडेगा सात, गढ़वा एक, जामताड़ा से एक मिले हैं। झारखंड में पैंतालीस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या दो सौ छियालीस है। बता दें, भारत में तीस हज़ार आठ सौ ग्यारह नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तीन लाख बानवे हज़ार छः सौ छियानवे है। शिक्षक पुरस्कार के लिए तीन शिक्षकों के नाम का प्रस्ताव। प्रतिवर्ष पाँच सितंबर को दिए जाने वाले राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार के लिए इस बार रांची जिले के तीन शिक्षकों के नाम का प्रस्ताव राज्य शिक्षा विभाग को भेजा गया है। क्षेत्रीय उप शिक्षा निदेशक सह जिला शिक्षा पदाधिकारी अरविंद विजय ने जिले के तीन शिक्षकों के नाम का प्रस्ताव स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग को भेजा है।
देवघर एम्स का ओपीडी चालू नहीं करना दुर्भाग्यपूर्ण, हाईकोर्ट। देवघर एम्स में ओपीडी चालू नहीं करने पर Jharkhand High court ने केंद्र सरकार और एम्स को नोटिस जारी किया है। जस्टिस राजेश शंकर की अदालत ने कहा है कि सिर्फ उद्घाटन के चलते ओपीडी शुरू नहीं करना दुर्भाग्यपूर्ण है। अदालत ने केंद्र और एम्स को 26 अगस्त तक जवाब दाखिल कर यह बताने को कहा है कि देवघर एम्स में अभी तक ओपीडी क्यों शुरू नहीं की जा सकी है। हेमंत सरकार गिराने की साजिश में गिरफ्तार तीनों आरोपितों की बाबूलाल से जान पहचान, jmm। झारखंड मुक्ति मोर्चा ने कहा है कि राज्य सरकार को गिराने की साजिश में गिरफ्तार तीनों आरोपितों को भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी पहचानते हैं। झामुमो महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने सोमवार को प्रेस वार्ता में कहा कि बाबूलाल तीनों आरोपितों को न सिर्फ पहचानते थे बल्कि उनकी आर्थिक स्थिति कितनी है वह भी जानते थे, यानी कि रिश्ता काफ़ी पुराना था। कहीं न कहीं बाबूलाल और तीनों आरोपितों का कनेक्शन लगता है। उन्होंने कहा कि बाबूलाल मरांडी पुलिस को धमकी दे रहे हैं कि अनुसंधान को बंद करें, नहीं तो रिटायरमेंट के बाद मुकदमा चलाएंगे। अगर इतने पुराने राजनीतिज्ञ इस तरह की धमकी दे तो आम आदमी कहाँ जाएंगे। रामेश्वर उरांव बताया झारखंड में ऑक्सीजन की कमी से कितने मरे, दीपक प्रकाश। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष एवं राज्य सरकार में मंत्री रामेश्वर उरांव के बयान पर कड़ी प्रतिक्रिया दी है। प्रकाश ने सोमवार को कहा कि कांग्रेस जनता को बरगलाने में माहिर है। राम के अस्तित्व को ही नकारने वाली पार्टी को अयोध्या के रामलला अब याद आने लगे। भाजपा से पूछने के बजाय हिम्मत है तो रामेश्वर उरांव ही बताए कि झारखंड में ऑक्सीजन के अभाव में कितने लोगों की जान गई है। उन्होंने उरांव के उस बयान को हास्यास्पद बताया जिसमें उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार को मौत पर मुआवजा देना पड़ेगा। अंतर्राज्यीय बस परिवहन की अनुमति देने की मुख्यमंत्री से मांग। झारखंड राज्य बस ओनर एसोसिएशन के अध्यक्ष सच्चिदानंद सिंह ने अंतर्राज्यीय बसों के परिवहन का आदेश निर्गत करने की मांग मुख्यमंत्री से की है। सोमवार को एसोसिएशन की ओर से मुख्यमंत्री को पत्र लिखकर कहा गया है कि बसों का परिचालन नहीं होने से बस मालिकों की स्थिति दयनीय हो गई है। अध्यक्ष ने कहा कि सरकार के दिशा निर्देशों के अनुरूप राज्य में ट्रेन से लेकर हवाई जहाज तक और अन्य छोटे वाहनों का परिचालन हो रहा है। ऐसे में झारखंड से दूसरे राज्यों और दूसरे राज्यों से झारखंड में आने वाली बसों के परिचालन पर से रोक हटानी चाहिए। एसएसबी ने किया पीसीआर उनतीस के पांच पुलिसकर्मियों को सस्पेंड। राजधानी रांची में पशु लदे ट्रक से पैसा लेते पीसीआर उनतीस के पुलिसकर्मियों का वीडियो वायरल मामले में पांच पुलिसकर्मियों को सस्पेंड कर दिया गया है। बता दें, एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा ने रविवार देर रात बताया कि वीडियो वायरल होने के बाद मुख्यालय डीएसपी दू को जांच का निर्देश दिया था। जांच में आए तथ्यों के आधार पर विश्राम उरांव, आश्रयणी विभाग कुमार, उदय कुमार, राजेश कुमार और चालक पॉल सुरीन शामिल हैं। उल्लेखनीय है कि रविवार को पशु लदे ट्रक से पीसीआर उनतीस के पुलिसकर्मियों का पैसा लेते वीडियो वायरल हुआ था।
रूपा तिर्की मामला। साहेबगंज महिला थाना प्रभारी रूपा तिर्की की संदिग्ध मौत की जांच के लिए झारखंड सरकार द्वारा गठित न्यायिक आयोग ने मामले में जांच तेज कर दी है। झारखंड के पूर्व मुख्य न्यायाधीश बीके गुप्ता इसी कड़ी में साहेबगंज पहुंचे, जहां उन्होंने इस केस से संबंधित कुल पंद्रह लोगों का मौखिक बयान सुना, जिसे एफिडेविट के माध्यम से लिखित रूप से आयोग में जमा करने का निर्देश दिया गया। झारखंड में 30 जून तक लगने थे बाईस हजार चापाकल, लगे सिर्फ तीन हजार। राज्य की सभी पंचायतों में पाँच पाँच चापाकल लगाने की योजना कछुए की रफ्तार में चल रही है। बता दें, ग्रामीण इलाकों में पेयजल संकट दूर करने के उद्देश्य से पेयजल एवं स्वच्छता विभाग ने वित्तीय वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस में इस योजना की घोषणा की थी। इसके तहत विधायकों की अनुशंसा पर राज्य की सभी चौवालीस सौ दो पंचायतों में बाईस हज़ार दस चापाकल लगाए जाने थे। इसके लिए पाँच सौ करोड़ रुपए का बजटीय उपलब्ध भी किया गया था। हालांकि अब तक यह लक्ष्य के विरुद्ध मात्र तीन हजार चापाकल ही लगाए जा सके हैं। राज्य में वर्ष 2014 से 2016 के बीच प्राथमिक व मध्य विद्यालयों में तेरह हज़ार सात सौ साठ शिक्षकों की नियुक्ति की गई थी। नियुक्ति से लगभग पाँच वर्ष बीत जाने के बाद भी अब तक इनमें से आठ हज़ार शिक्षकों की सेवा संपुष्टि नहीं हुई है, जबकि इनके प्रमाण पत्र सत्यापन का कार्य भी पूरा हो गया है। इन शिक्षकों की सेवा संपुष्टि के लिए स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग वर्ष 2018 से जिलों को निर्देश दे रहा है। झारखंड के ग्रामीण क्षेत्रों में पाँच हज़ार वर्ग फीट से कम में है मकान तो नक्शा पास कराने की जरूरत नहीं। बिना नक्शा के बने भवनों पर शहर में धड़ाधड़ कार्रवाई हो रही है। अवैध निर्माण मानकर उन्हें तोड़ने का आदेश दिया जा रहा है। वहीं ग्रामीण क्षेत्र में बन रहे घरों के लिए राहत भरी खबर आ रही है। बता दें, अगर आपका घर ग्रामीण क्षेत्र पंचायती राज क्षेत्र में है या आपका घर बनवा रहे हैं और उसका क्षेत्रफल पाँच हज़ार वर्ग फीट से कम है तो आपको नक्शा पास कराने की बाध्यता नहीं है। धन्यवाद।